Hey guys, welcome to my YouTube channel studywithdevbhoomi. Friends, आज हम लोग इस वीडियो में देखेंगे top twenty questions of uttarakhand gk part 48। इस सीरीज़ में आपको uttarakhand gk के 20 महत्वपूर्ण एमसीक्यूज देखने को मिलते हैं। गाइस देखिए, आज इस वीडियो को थोड़ा सा लेट हो गया क्योंकि मेरी तबीयत ख़राब थी ख़राब थी और मैं हॉस्पिटल गया था दवाई लेने के लिए, क्योंकि मेरे गले में काफ़ी इन्फेक्शन है, उसकी वजह से मैं आज की वीडियो थोड़ा लेट बना रहा हूँ। ठीक है, तो आज के लिए मैं माफ़ी चाहता हूँ। तो गाइज़, ये वीडियो आपको बीडीओ, बीपीडीओ, कनिष्ठ सहायक, लेखपाल, बंदी रक्षक, उन सभी में काफ़ी हेल्प करेगी। गाइज़, अगर आपको वीडियो वन परसेंट भी अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। आपके बीच में से जितने भी मार्क्स आते हैं गाइज़, हमें कमेंट के माध्यम से ज़रूर बताएं। तो चलिए ज़्यादा टाइम ना ख़राब करते हुए वीडियो को शुरू करते हैं। तो गाइज़, आज का पहला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से सरयू एवं गोमती के संगम संगम पर कौन सा स्थान स्थित है? वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट संगम है और ये पूछा भी जाता है गाइज़। तो अगर अगर आपने बागेश्वर वाला जिला बार जो अध्ययन है, उत्तराखंड जिलेवार अध्ययन, उसके तीनों पार्ट देखे होंगे तो उसमें बागेश्वर कंप्लीट मतलब कंप्लीट टॉपिक कराया है, तो आप उन वीडियो को ज़रूर देख लें। प्ले लिस्ट में जाएँ और वहाँ पे उत्तराखंड जिलेवार अध्ययन वाली वीडियो में आप देख सकते हैं। तो सरयू गोमती के संगम पर जो स्थित है यह है बागेश्वर। कौन सा है? बागेश्वर। दूसरा है very very most important question कि बैजनाथ में कितने मंदिरों का समूह है? Very very most important question है गाइज ये। तो ये है 26 मंदिरों का समूह। अगला क्वेश्चन है, बागेश्वर मेले में विक्टर मोहन जोशी ने खादी प्रदर्शनी कब आयोजित की थी? तो गाइज ये की थी इन्होंने 1925 में, यानी बी ऑप्शन हमारा सही है। अगला है, कहाँ से उन्नीस सौ बयानवे तिरानवे में खंडित सभागार प्राप्त हुए थे? तो गाइज ये कब हुए थे? देखिए इन्होंने इसी में इसका आंसर दे दिया है। ठीक है, खंडित सभागार प्राप्त हुए थे, मतलब ये इन्होंने आंसर भी इसी में दे दिया है, तो इस क्वेश्चन को बाद में देख लेंगे। ठीक है, इसको डिटेल में देख लेंगे, इसको छोड़ देते हैं अभी। अगला क्वेश्चन है, खीर गंगा व सरयू के तट पर स्थित है। ये भी काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है गाइज। तो देखिए खीर गंगा या छिए, ठीक है, खीर गंगा व सरयू सरयू के तट पर स्थित है, तो यह है कपकोट। ठीक है, कौन सा है? कपकोट, यानी सी ऑप्शन हमारा सही है। अगला क्वेश्चन है, बागनाथ मंदिर का जीर्णोद्धार, ठीक है, जीर्णोद्धार 1602 में किस चंद शासक द्वारा किया गया था? ये question very very most important है गाइज। तो ये किसने कराया था? तो ये कराया था लक्ष्मी चंद ने। ठीक है, डी ऑप्शन हमारा सही है। अगला है, गांधी जी ने कौसानी में कितने दिनों दिनों तक रहे थे? कौसानी में कितने दिन तक रहे थे गाइस ये? तो 12 दिन। कितने दिन तक रहे ये? 12 दिन। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में कौन सा स्थान पिंगनाथ पहाड़ी पर स्थित है? Very very most important question guys. अगर आपने बागेश्वर जिला अध्ययन वाली वीडियो देखी तो उसमें सारे टॉपिक क्लियर करा रखे हैं। तो यह है कोशानी, ठीक है, कोशानी पिंगनाथ पहाड़ी पर स्थित है। अगला है सुमित्रा नंदन पंत जी का संग्रहालय कहाँ स्थित है? तो गाइज ये कहाँ पर स्थित है? कोशानी बागेश्वर, ठीक है, कोशानी में ये स्थित है। अगला है महात्मा गांधी ने किसे भारत का स्विट्ज़रलैंड कहा था? तो ये क्वेश्चन तो गाइज कम से कम तीन चार बार Uksssc ने रिपीट कर रखा है। तो ये कहा है कोशानी को, ठीक है, सी ऑप्शन हमारा सही है। ट्रेल पास को खोजने में कमिश्नर ट्रेल की सहायता किसने की थी? तो इनकी जो सहायता की थी गाइज ये की थी मलिक सिंह बूढ़ा। ये कहीं कहीं आपको बुद्धा भी देखने को मिलेगा, ठीक है, इस तरह से बुद्धा मलिक, मलक सिंह बुद्धा या बुद्धा मलिक सिंह, तो ऑप्शन डी हमारा सही है। अगला क्वेश्चन है रुद्रधारी फॉल और रुद्रधारी गुफा कहाँ स्थित है? Very very most important question है गाइज ये। तो रुद्रधारी गुफ, रुद्रधारी फॉल और रुद्रधारी गुफा ये जो स्थित है गाइज ये स्थित है कोशानी में, ठीक है, सी ऑप्शन हमारा सही है। निम्नलिखित में से कौन सा ग्लेशियर बागेश्वर में नहीं है? तो गाइज ये खड़क नहीं है, ठीक है, हीरामणि है, कफनी है, सुंदर डूंगा है, लेकिन खड़क नहीं, यानी बी ऑप्शन हमारा सही है। अगला है किसका पुराना नाम बलना है? तो ये कोशानी का है। अगला क्वेश्चन है राष्ट्रीय आंदोलन के संचालन हेतु डंगोली गरुड़ में एक क्लब की स्थापना किसने की थी? तो ये की थी मोहन सिंह मेहता जी ने, ठीक है, मोहन सिंह मेहता जी। चलिए मोहन सिंह मेहता जी के बारे में एक मोस्ट इंपॉर्टेंट फैक्टर जो क्वेश्चन पूछा जाता है, इनसे आप कमेंट के माध्यम से इनके बारे में बताइए। अगला है यशपाल मेहर ने बागनाथ, ठीक है, बागनाथ समाचार पत्र बागेश्वर से कब प्रकाशित किया था? Very very most important question है गाइस ये। तो ये उन्नीस सौ बहत्तर में, ठीक है, उन्नीस सौ बहत्तर में प्रकाशित किया था, ठीक है। देखिए यशपाल मेहर ने क्वेश्चन आ गया कि क्वेश्चन आएगा कि बागनाथ समाचार पत्र किसने प्रकाशित किया था? तो यशपाल मेहर ने। कहाँ से निकलता था बागनाथ? तो बागेश्वर से। कब निकला था? उन्नीस सौ बहत्तर में। अगला क्वेश्चन है बागेश्वर की पूर्व दिशा में कौन सा स्थान स्थित है? तो देखिए पूर्व स्थान की बात कर रहा है ना, इस तरह की बात करें तो ये वाला, ठीक है, ईस्ट वेस्ट नॉर्थ साउथ, तो ये है गाइज भीलेश्वर। कौन सा है? भीलेश्वर। अगला क्वेश्चन है कोट भ्रामरी किसकी अष्टाध्यायी कुलदेवी थी? Very very most important question. तो गाइज ये थी कत्यूरियों की, यानी सी ऑप्शन हमारा सही है। अगला है बागीश बाणेश्वर वागनाथ किसके रूप में जाना जाता है? तो गाइज ये जाना जाता है शिव की नाभि के रूप में। किसके रूप में जाना जाता है? शिव की नाभि के रूप में। अगला क्वेश्चन है गाइज सरयू को रामचरित मानस में क्या कहा गया है? Very very most important question है गाइज। तो ये कहा गया है मानस नंदिनी, ठीक है। डी ऑप्शन हमारा सही है, अभी दिख नहीं रहा होगा ये, तो डी ऑप्शन सही है, ठीक है। सरयू को रामचरित मानस में क्या कहा गया है? मानस नंदिनी, यानी डी ऑप्शन हमारा सही है। तो गाइस ये थे uttarakhand gk के 20 महत्वपूर्ण एमसीक्यू जो आपके आने वाले एग्जाम में आपकी काफ़ी मदद कर सकते हैं। गाइस अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। चलिए मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching.